नमस्कार दोस्तों, आपके साथ मैं हूं मुबशरा। दोस्तों, सनातन धर्म पर विवादित टिप्पणियों के बाद सियासी बयानबाजी थमने का नाम नहीं ले रही। अब भारतीय जनता पार्टी नेता और केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने सनातन धर्म पर विवादित टिप्पणियां करने वालों को सबक सिखाने की बात कह डाली है। दोस्तों, गजेंद्र सिंह शेखावत ने ऐसा उग्र भाषण दे दिया है कि आप पूछिए ही मत। उन्होंने कहा, जो सनातन धर्म के खिलाफ बोलेगा उसकी आंखें निकाल ली जाएंगी और जीभ खींच ली जाएगी। जी हाँ दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी के मंत्रियों के यही बोले और ये भी और भी कुछ कहा, ये सब आगे मैं आपको दिखाऊंगी और आपको बताऊंगी। दोस्तों, भाजपा मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत के बयान पर अब जमकर बवाल शुरू हो गया है। एआईएमआईएम प्रमुख और हैदराबाद के सांसद असदुद्दीन Owaisi ने इसे जी ट्वेंटी घोषणा पत्र से जोड़ते हुए भारतीय जनता पार्टी पर हमला बोला है। दोस्तों, आपको बता दें कि गजेंद्र सिंह शेखावत राजस्थान से आते हैं और ये राजस्थान में इन दिनों चुनावी माहौल जो है जबरदस्त तरीके से देखने को मिल रहा है। इसी सिलसिले में भारतीय जनता पार्टी की परिवर्तन संकल्प यात्राएं भी निकल रही है। इस दौरान एक यात्रा बाड़मेर पहुंची तो वहां शेखावत ने एक चुनावी सभा को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने सनातन धर्म पर बोलना शुरू कर दिया। उन्होंने कहा कि सनातन को मिटाने के लिए कई मुगल आक्रांता आए और कई सालों तक देश पर राज भी किया, लेकिन सनातन को मिटा नहीं पाए। उन्होंने इंडिया गठबंधन के नेताओं पर निशाना साधते हुए आगे कहा, अब ये घमंडिया गठबंधन के नेता एक होकर सनातन को मिटाने की बात कर रहे हैं। मैं उनसे कहना चाहता हूं कि इतने सारे मुगल आक्रांता भी आज सनातन को मिटा नहीं पाए तो तुम क्या मिटा पाओगे। जिस सनातन धर्म को हमारे पूर्वजों ने अपनी जान पर खेलकर बचाए रखा, अब कुछ लोग सनातन धर्म को समाप्त करने की बात कहते हैं, अब हम उनको बर्दाश्त नहीं करेंगे। मैं उन लोगों को कहना चाहता हूं कि जो सनातन के विरोध में बात करेगा, ऐसे शब्द बोलने वाली उस जीभ को हम खींचकर बाहर निकाल देंगे जो सनातन को तरफ आंख उठाकर देखेगा, उस हर एक आंख पर उंगली डालकर उसे बाहर निकाल देंगे। गजेंद्र सिंह ने कहा कि सनातन के विरुद्ध बात करने वाला कोई भी व्यक्ति इस देश में अपनी राजनीतिक ताकत को और हैसियत को बनाकर नहीं रख पाएगा। दोस्तों, भाजपा नेताओं का ये आक्रामक रवैया यही खत्म नहीं होता। इसके बाद बीकानेर में परिवर्तन संकल्प यात्रा के दौरान आयोजित जनसभा में शेखावत ने राजस्थान के नगरीय विकास मंत्री शांति धारीवाल को अरब सागर में फेंक देने की बात तक कह डाली। दरअसल राजस्थान में महिला अत्याचार और रेप के बढ़ते मामलों पर विधानसभा में हुई एक चर्चा में धारीवाल ने कह दिया था कि राजस्थान मर्दों का प्रदेश है, इसलिए ऐसे मामले होते रहते हैं, जिसके बाद तमाम तरह की राजनीति देखने को मिली। दोस्तों, शेखावत के इन बयानों के, के बाद जिस तरह से बवाल शुरू होने लगा, उनका वीडियो वायरल हो गया, जिस पर सांसद असदुद्दीन Owaisi ने भी सोमवार को वीडियो एक्स पर शेयर किया और लिखा, चूंकि जी ट्वेंटी खत्म हो चुका है और डिक्लेरेशन यानी कि घोषणा पत्र के पॉइंट अठहत्तर की कोई प्रासंगिकता नहीं है। नरेंद्र Modi कैबिनेट के माननीय मंत्री हिंसा की वकालत करते हैं, इसलिए अब ये एक ओपन सीजन होने जा रहा है।
दोस्तों, सनातन धर्म पर सियासी बयानबाजी की जो शुरुआत हुई थी, इसकी कहानी तमिलनाडु से शुरू हुई। तब तमिलनाडु के मुख्यमंत्री और डीएमके पार्टी के मुखिया एम के स्टालिन के बेटे और मंत्री उदयनिधि स्टालिन ने सनातन धर्म पर विवादास्पद टिप्पणी की थी। उन्होंने सनातन धर्म को डेंगू और मलेरिया जैसा बताया था और इसे खत्म करने की बात भी कह डाली थी। इसके बाद स्टालिन की ही पार्टी के कुछ अन्य नेताओं ने भी सनातन धर्म पर विवादित बातें कर दी और यहीं से बवाल शुरू हो गया, जिसके बाद एक बार फिर से स्टालिन ने कुछ बात भाजपा को लेकर कही, जिसके बाद और भी बवाल शुरू हो गया है। और अब भाजपा नेता Gajendra Singh Shekhawat ने इस तरह की टिप्पणी कर दी है कि जो भी सनातन धर्म को गलत कहेगा उसके साथ में किस तरह का सलूक किया जाएगा। दोस्तों, आपको बता दूं कि राजस्थान में इस वक्त चुनावी माहौल देखने को मिल रहा है और भारतीय जनता पार्टी का यही एक रूल होता है कि जब भी किसी राज्य में चुनाव होते तो वहां पर सांप्रदायिकता, धर्म को आड़ में रखते हुए इस तरह की बयानबाजी आम कर दी जाती है। तो आप Gajendra Singh Shekhawat के इस बयान को किस नजरिए से देखते हैं, क्या कहते हैं, इस पर कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर बताएं और ऐसे ही तमाम वीडियोस के लिए बने रहे मेरे साथ The Kantap पर।